जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि अगर हमारे पितर जो है बंधन में हैं तो क्या लक्षण होते हैं जिनसे हमें पता चले कि हमारे पितर जो है बंधन में हैं और उनको बंधन मुक्त कैसे किया जाए। कभी-कभी हमारे मन में ये सवाल आता है या हमें जो है पता लगता है कि हमारे पितर बंधन में हैं, तो आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है। आप कैसे जानेंगे, कैसे आपको छुड़वाना है, अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप तक जो है वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। कई बार ऐसा महसूस होता है कि जैसे कि घर के पितर किसी ने बांध दिए हैं और कई ओझा, सियाणे, तांत्रिक वो भी आपके घर के पितरों को बंधन में बांध देते हैं और अगर कोई व्यक्ति बंधवाता है तो उसके द्वारा भी बांध दिए जाते हैं। कुछ हमारी गलतियों के द्वारा भी बंधन पड़ जाता है और कुछ इस प्रकार से भी होता है। क्या होता है कि सबसे पहले जैसे कि हमारे जो पितर होते हैं, अगर घर में पितरों की कृपा हो, घर में कोई नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होना तो स्वाभाविक ही नहीं है, क्योंकि वो घर पितरों का है। और अगर पितर बलवान है, अगर घर के पितर बंधन में है, कोई तांत्रिक अगर किसी भी परिवार के ऊपर किसी भी कार्य प्रकार का कार्य करता है तो सबसे पहले उसके घर के पितरों को बंधन में किया जाता है और कुल देवी देवता को वचनों में किया जाता है। तो उसी प्रकार से क्या होता है कि जब वो बंधन में आ जाते हैं तो उस परिवार के ऊपर करा कराई जो है पूर्ण रूप से छा जाती है। और हम देखते हैं, जगह जगह जाते हैं, दिखाते हैं, पूछा करते हैं। कई बार कोई व्यक्ति कहता है कि पितृ दोष है, कई बार कहते हैं कि पितृ आपके नाराज हैं, कई बार ऐसे कहते हैं कि पितृ आपके पितरों को श्राप लगा है, कई बार क्या क्या मानो कई प्रकार की बातें, आपके कुल देवी देवता रुष्ट हैं। तो ये क्या है, कई बार हमें पता ही नहीं होता कि हमारे पितृ किसी के द्वारा बंधन में करे हुए हैं। तो सबसे बड़ी बात, कुछ ऐसे आपको संकेत महसूस होंगे जिससे आपको महसूस होगा कि आपके पितृ बंधन में है। पहला बात तो यह है कि घर में अजीब सी दुर्गंध आना, जो दुर्गंध जैसे कि मुर्दे जले की किसी प्रकार की दुर्गंध जो है घर में अजीब सी स्मेल आती है। आपको पता नहीं लगता कि ये स्मेल कहाँ से आ रही है, किस जगह से आ रही है, उसको खोजने का प्रयास करते हो लेकिन समझ में नहीं आता। शरीर के ऊपर अलग-अलग प्रकार की गांठें उभर जाना, अगर अलग-अलग प्रकार की गांठें सी उभर जाती हैं शरीर के ऊपर, और वो गांठें ऐसे मांस हम दबाते हैं उन गांठों को, ऐसे यहाँ दबाते हैं तो यहाँ निकलती है, यहाँ दबाते हैं तो यहाँ निकलती है, मांस की ही गांठ होती है शरीर पर। उसके बाद आपको स्वप्न में पितरों का चिल्लाते हुए दिखाई देना, ऊंचाई से गिरते हुए दिखाई देना और कहीं बंधन में बंधे दिखना, घर का कोई बुजुर्ग, कोई साधु या किसी भी प्रकार का आपका कोई पुराना बूढ़ा आदमी कोई बंधन में दिख रहा है आपको, काले रंग की रस्सी में बंधन में दिखता है या कोई रोते हुए दिखता है, बार बार रोते हुए दिखता है आपको। कई बार आप जागृत अवस्था में भी होते हो तब भी आपको ऐसा लगता है कहीं से आपको रोने की आवाज आ रही है, तो आपके पितृ हंड्रेड वन परसेंट बंधन में है। आपके घर में मांगलिक कार्य नहीं हो पा रहे, घर में बच्चा गर्भपात हो रहा है बार बार, संतान नहीं ठहर रही है, संतान उभर नहीं रही है, बच्चे तरक्की नहीं कर पा रहे हैं, घर के अंदर कहीं ना कहीं बच्चों के प्रति बहुत ज्यादा प्रयास करने के ग्रहों को भी चेक करवा लिया है। अपने घर में कोई व्यक्ति कह देता है कि कुछ करा कराई कर रखी है, लेकिन पितरों के प्रति हमारा ध्यान नहीं गया है, बच्चे तरक्की नहीं कर पा रहे, घर में पति पत्नी पति पत्नी के अंदर संबंध अच्छे ना होना, बार बार पति माँ बहन की या पत्नी माँ बहन की, मान लो ये गालियां जो है बार बार माँ बाप के बड़े बुजुर्गों के ऊपर ज्यादा निकलना, तो पितरों के ऊपर कहीं ना कहीं बंधन है, पितर बांधे हुए हैं या गलती से आपके बुजुर्गों के द्वारा ही बंधन हो चुका है। ये बंधन भी कैसे हो जाता है? ये बंधन भी इस प्रकार से हो जाता है जैसे हमारे घर में कोई समस्या है तो हम जगह जगह दिखाने चले जाते हैं, जिसको कई बार ज्ञान नहीं होता कुछ ओझा सियाने को, तो वो क्या करते हैं आपके घर के जैसे आप दिखाने गए हो, कोई अकाल मृत्यु मरा हुआ होता है, जो किसी भी प्रकार का मरा हुआ होते हैं, वो घर में थोड़ी सी तंगी कर रहे होते हैं तो कहते हैं हाँ ये देखो, या कई बार किसी के शरीर पे कोई चीज आ जाती है, होते पितर प्रेत पीछे छुपे होते हैं, तो आप अब उन अपने पितरों को ही बंधन में करवा देते हो, प्रेत एज इट इज घर में रह जाते हैं। तो ये गलतियां भी कई बार हो जाती है बुजुर्गों के द्वारा, उससे आप सोचते हो कि हमारे घर में से प्रेत निकल गया। प्रेत एज इट इज रहता है, लेकिन सुख शांति घर के अंदर होती नहीं है। घर में कले झगड़े इस प्रकार की समस्याएं उत्पन्न रहती हैं, है परिवार में मांगलिक कार्य उत्पन्न नहीं होते, कोई कार्य कारज सिरे नहीं चढ़ते, तो ये समस्या एज इट इज बरकरार रहती है।
रहती हैं।
ये भी बहुत बड़ा कारण है कि आपके पितृ बंधन में खोए हैं, गलतीवश हो गए हैं।
तो इनको खोलने के लिए क्या करना चाहिए जिससे हमारे पितर
सबसे बड़ी बात, इनको खोलने के लिए सही गुरु का सानिध्य चुना जाता है, सही तरीके से चला जाता है। हर अमावस्या हो या पूर्णिमा हो, आपको ये लगा लो जिस दिन अमावस्या या पूर्णिमा हो उस दिन ग्यारह इक्कीस सात पाठ हनुमान चालीसा के कीजिए, चौमुखा दीपक लगाकर हनुमान जी के आगे।
हनुमान जी के आगे कीजिए और उस दिन हनुमान जी के चरणों में थोड़ा सा सिंदूर अर्पण करके आइए और हनुमान जी से प्रार्थना कीजिए कि हे पवन पुत्र, आप तो किसी भी प्रकार के बंधनों से में बंध नहीं सकते और हर बंधन से मुक्त हो। हे हनुमान जी महाराज, मैं ये दिव्य पाठ कर रहा हूँ, मुझे मेरे पितरों को बंधन से मुक्त कीजिए। अमावस्या हो या पूर्णिमा हो, हनुमान जी से आपने, जब अमावस्या होती है तो जल का लोटा लीजिए, हनुमान जी के आगे लीजिए और उसी लोटे को तुलसी में अर्पण कीजिए। इस प्रकार से तुलसी में अर्पण कीजिए ताकि आपके पितर तक वो जल प्राप्त हो और वो बंधन से मुक्त हो। और एक कच्चा सूत हनुमान जी के चरणों में अर्पण कर दीजिए अमावस्या। हनुमान जी आपके पितरों को बंधन से मुक्त करेंगे, क्योंकि कोई भी बंधन उनके ऊपर बंध नहीं सकता और वो हर बंधन से मुक्त है, आजाद है। तो हनुमान चालीसा में स्वयं कह रखा है कि छुट्टी बंदी महासुख हुई, हर प्रकार के बंधनों से मुक्त हो जाता है जो हनुमान चालीसा का आसरा लेकर चलता है, उस दिव्यवान मंत्र का आसरा लेकर चलता है। अगर आपके पितर भी बंधन में हैं तो इस कृपा से, इस उपाय से आपके पितर जो है बंधन मुक्त हो जाएंगे उसी क्षण से। ये आपके ऊपर बात है कि आप एक अमावस्या करते हो या 21 अमावस्या करते हो या 21 पूर्णिमा करते हो। अमावस्या पूर्णिमा दोनों ही नहीं छोड़नी चाहिए। लगातार आप अगर रोज 11 मंत्र का भी पाठ कर रहे हो तो डेली भी कर सकते हो 11 पाठ। अगर आप विशेष दिन अमावस्या या पूर्णिमा पे कर रहे हो तो 21 21 पाठ, इक्यावन इक्यावन पाठ कर सकते हो। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा आपके ऊपर सदैव कृपा बनाए रखे। जय माता।